Hi, welcome to Ojang academy. स्वागत है आप सबका और मेरा नाम है SUHAIL TURKIE और आज हम लोग फिर से मैं आपके साथ जुड़ा हूँ जहाँ पे मैं history के बारे में बात करूँगा। और आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पे हम बात करेंगे जहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि how do I prepare history note for UPSC, कैसे मैं नोट्स बनाऊँ और किस तरीके से history के नोट्स बनते हैं। काफ़ी सारे बच्चों को ऐसी दिक्कत आती है, क्यों आती है उसके पीछे भी देखेंगे, रीज़न क्या होते हैं। क्या नोट्स बनाने के लिए बहुत सारा कंटेंट चाहिए, क्या नोट्स बनाने के लिए हम लोगों को अलग-अलग बुक्स के अलग-अलग पेजों पे जाना पड़ता है या नोट शॉर्ट रखे जाएँ, क्योंकि आप सब जानते हैं कि जब भी हम नोट प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो काफ़ी सारी दिक्कतें आती हैं। नोट मेकिंग एक आर्ट होता है जो हमें पता होता भी है, हमें काफ़ी सारी जानकारी होती है, लेकिन उसको कैसे आप रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे आप उसको अपनी कॉपी पे लिखते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और यही नोट मेकिंग और यही लिखना आपकी मेंस आंसर राइटिंग पे भी इम्पैक्ट करता है। इसीलिए कहा जाता है कि बेटर होता है कि आप अपने हाथों से नोट लिखें और सही दिशा में लिखें, सही क्रम में लिखें, सही ढंग से लिखें, ताकि कल को जब आप रिकॉल करें उनको तो ऐसा ना हो कि वो आपकी मेंस की आंसर राइटिंग के लिए हिट करे। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम देखना चाहेंगे कि किस तरीके के नोट बनाए जाते हैं। पर्टिकुलरली मैं हर बुक की एक अपनी अप्रोच होती है। इस वीडियो में सिर्फ मैं history की बात कर रहा हूँ कि history को लेके किस तरीके से नोट्स बनाए जाएं और थोड़ी सी कुछ एडवाइस है जिसमें मैं बताने की कोशिश करूंगा कि क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए और जो बच्चे बहुत ज़्यादा गलती करते हैं उनको नहीं करनी चाहिए जब वो history के नोट्स बना रहे हैं। तो स्टार्टिंग आप स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, जब भी आप चले पहले इसको टॉपिक लिख लें कि how do I prepare, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है तो उसी चीज़ को मैं बोल रहा हूँ, how do I prepare. ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि बड़ी इजी सी चीजें लगती हैं खासकर, लेकिन history में हमें क्या अप्रोच देनी चाहिए। History notes, particularly history notes for UPSC 2021, अगर आप 2022 दे रहे हैं तो फॉलो कर सकते हैं क्योंकि हमारी सेम चीजें वही रहती हैं। So how do I prepare history notes for UPSC 2021, 2022, कौन कौन सी चीजें देखें। यहाँ पे मैं ये नहीं बताने जा रहा हूँ कि ऐसे लिखिएगा, इस तरीके से लिखिएगा, लेकिन जो चीजें मुझे लगती हैं, जो प्रॉब्लम्स आपको फेस होती हैं, इस तरीके के आपके नोट्स होते हैं, कॉपी पे आप पिन करते हैं, दीवार पे चिपका देते हैं, कहाँ पे करते हैं, बट इंपॉर्टेंट चीज है क्या आप उसको प्रॉपरली फॉलो कर रहे हैं।
हमने ये देखा है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स किस चीज पे ज्यादा फोकस करते हैं, तो सबसे ज्यादा दिक्कत आप लोगों को जहां पे आती है, सबसे ज्यादा हिस्टोरिकल इवेंट्स की बात की जाती है। बहुत ज्यादा बच्चे हिस्टोरिकल इवेंट्स को लेके परेशान रहते हैं और कहते हैं कि सर ये चीज हमें याद नहीं रहती। हिस्टोरिकल इवेंट जो होते हैं वो आइसोलेटेड नहीं होते बेटा। बहुत सारे बच्चे, जब भी मैं बात करता हूं, many of candidates study historic event as is as isolated, यानी कि बस उनको ये लगता है ये हुआ, इसके पीछे क्या कारण थे, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और फिर वो इस टॉपिक से भटक जाते हैं। This prove to be a serious error in the your preparation. अगर आप ऐसा कर रहे हैं, आप एक किसी क्रम को पढ़ रहे हैं, आपने कोई हिस्टोरिकल इवेंट पढ़ा, उसको सिर्फ रीड किया, उसको लिंक नहीं कर पाए क्यों हुआ था, तो उसके रीजन हो सकते हैं, मे बी वहां पे फंडामेंटल रीजन हो या फिर कोई इमीडिएट रीजन हो। तो जब भी आपके नोट बनेंगे, जब भी आपके नोट बनेंगे तो नोट आपके इस तरीके से नहीं बनेंगे कि आप लोगों ने क्या काम कर दिया, सीधे उसको हिस्टोरिकल इवेंट्स में डाल दिया और वो खराब हो जाएगा। सो, पहली चीज आप ये नहीं करेंगे। खासकर जब हम बात करते हैं history सीएस मेंस की, both for GS paper and history as a optional, दोनों की अप्रोच जो है वो इंटीग्रेटेड वे में चलती है। इंटीग्रेटेड वे वो होता है, मैं यहां पे लिख देता हूं आप लोगों के लिए कि ये इंटीग्रेटेड वे क्या है। सो इंटीग्रेटेड वे में हम लोग क्या करते हैं, that is most important. तो ये मैं कह रहा हूं जो भी बच्चा इस समय कर रहा है इंटीग्रेटेड वे, ये इंटीग्रेटेड वे क्या होता है और ये फॉलो किया जाता है बोथ सीएस आपके प्री के लिए भी, मेंस के लिए भी और ऑप्शनल के लिए भी। यहां पे इंटीग्रेटेड वे ऐसा है कि आइडेंटिफाई करना पड़ेगा हिस्टोरिकल इवेंट्स को एंड उनको इंटरकनेक्टेड करना पड़ेगा। इंटीग्रेटेड वे होता है यानी कि एक तो आपको हिस्टोरिकल इवेंट तो देने ही देने हैं, हिस्टोरिकल इवेंट दे दिए, लेकिन उन हिस्टोरिकल इवेंट्स को आपको लिंक करना पड़ेगा। You must link with them. कुछ और चीजें उसके साथ तो नहीं हुई, तो हिस्टोरिकल इवेंट्स को लिंक करने को इंटीग्रेटेड वे कहा जाए, identifying different historical event and how they are interconnected and interrelated. Interconnected and interrelated, यानी एक तो इंटरकनेक्टेड कैसे हैं और इंटर रिलेटेड कैसे हैं। Just I am giving you an example of 1789 to 1799 French revolution हुआ। आपको यह भी पता करना पड़ेगा कि उस समय कुछ और चीज तो नहीं हो रही थी, यानी कि एक डेट दूसरी डेट के साथ क्लैश तो नहीं कर रही है।
बहुत बार हमने ये देखा है कि जब इंडिया की यहाँ पे मूवमेंट चल रही थी, आपको याद होगा कि 1905 जब लॉर्ड कर्जन ने बंगाल को दो हिस्सों में बांटा था, आप याद करिएगा कि 1905 में सेम कुछ रशिया में भी हुआ था। तो ये डेट रशिया के साथ क्लैश कर रही है, इसका मतलब है इंटीग्रेटेड वे होगा, आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। So integrated way is a method of identifying a different historical events and how they are interconnected and interrelated with each other. क्या आपने ऐसा किया? अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो history आपको बहुत तकलीफ देने वाली है। So first point, do historical event, yes of course, but try to make them into a integrated way. That's most important for the history. अब ये अप्रोच आप दूसरी बुक के साथ नहीं कर सकते, इसीलिए अगर हम आगे देखें तो और क्या इश्यू बच्चों को आता है। अब यहाँ पे एक चीज क्लियर कर लीजिएगा, एवरी हिस्टोरिकल इवेंट, जितने भी हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए हैं, हैज इट्स ओन history. क्या आप नहीं मानते कि जितना कुछ भी इस देश में हुआ, जितनी भी history हुई है, उसकी एक अपनी history है? So no historical events emerge out of nothingness. ऐसा नहीं हुआ कि रात को कुछ हुआ और सुबह उठ गया, लाइक 1857, या हवा में थोड़ी ना हो रहा है। Every historical event has a its preceding historical development and all these events are important, interrelated. So हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा कि हमें यहाँ पे जब भी आप कोशिश करेंगे पढ़ने की, तो जब भी आपको पढ़ना पड़ेगा, the most important part that you need to understand about the reasons. Reason देने पड़ेंगे, रीजन आपको हर एक चीज में जुड़ना पड़ेगा, जैसे हाउ, जैसे when, why, ये करना पड़ेगा। वेयर, कहां पे। आप अक्सर जब भी ऐसे इवेंट्स को पढ़ें history में, अक्सर अपने प्रश्नों को, अपने क्वेश्चंस जो होते हैं आपके, उनको इसमें डालने की कोशिश करें और देखिएगा जरूर आपकी जो पढ़ने की, पढ़ने का तरीका है, नोट बनाने का ढंग है, वो भी चेंज हो जाएगा। और पढ़ने के साथ साथ आपको काफी सारी चीजें पता चल रही हैं कि मैंने कहां पे गलती की है। उसके बाद मैंने सिंपली एक और चीज आपको बताता हूं कि बहुत सारे बच्चे क्या है जो सिविल एस्पिरेंट्स के लिए जाते हैं, वो identify the underlying the interconnected things, यानी उनको लगता है कि हिस्टोरिकल इवेंट है और इस एरिया में हुआ है, इस पीरियड में हुआ है, बस ये बात है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। Most of the candidate study historic event as a isolated pocket. उनको लगता है बस यही हुआ। अब यही हुआ है, I do like अगर आप सवाल पूछेंगे तो यूपीएससी इस तरीके के क्वेश्चन कभी पूछता नहीं। तो आप अपनी इन वे में हिस्टोरिकल इवेंट, क्योंकि सबसे ज्यादा तो हिस्टोरिकल, आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज जब भी आप पढ़ें तो पढ़ने के साथ आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आपका रहता है कि जब भी history को पढ़ा जाए, history को प्रिपरेशन करने के लिए तरीका क्या हो सकता है, प्लीज do one thing, ये आपका एक फ्लो में जाना चाहिए। तो फ्लो कैसे? एटलीस्ट आपके पास एक फ्लो चार्ट हो। फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। I will show you some flow chart also, ताकि आप उसको कैरी कर सकें और आपको भी पता चले कि किस तरीके से चीजें बनती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ले लें तो मुझे ये सब ऐसा सोच लेते हैं कि मुझे मॉडर्न इंडियन history पढ़नी है। अब ये मॉडर्न इंडियन history बहुत बड़ी है, मॉडर्न इंडियन history तो पढ़नी है लेकिन ये बहुत बड़ी है सर, इसको कैसे याद रखा जा सकता है? क्योंकि ये आप, आप समझते हैं कि इतनी छोटी बात से कंप्लीट तो नहीं होता, बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन बिफोर मैं आगे बढ़ूं तो मुझे कुछ चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है। सबसे पहली चीज, हम सब जानते हैं कि इस मॉडर्न इंडियन history में बहुत ज्यादा इवेंट्स हुए हैं और उन इवेंट्स की एक अपनी पर्टिकुलर डेट भी है और उन डेट्स के अपनी एक कॉज भी हो सकते हैं और उन डेट्स के कॉज के साथ कुछ और चीजें भी जुड़ी होंगी। तो मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि मैं एटलीस्ट इन चीजों को समझने की कोशिश कैसे करूं। फर्स्ट मैं ट्राई करूंगा कि इनको मैं एक क्रॉनिकल ऑर्डर में लेके आऊं। जैसे मिसाल के तौर पे हम टाइम पीरियड ले लेते हैं गांधी। सब बच्चों ने ये पढ़ा है इसलिए कॉमन दे रहा हूं ताकि आप अपनी स्टडी को सही तरीके से। अब यहां पे हमें क्या पता चलता है कि गांधी 1915 में आते हैं, तो एक फ्लो चार्ट बना। अब 1915 में आए तो 1950 में कहां से आए भाई? तो साउथ अफ्रीका से आए, ये सब पार्ट को पता होगा। अब साउथ अफ्रीका से आए, इसके अब पीछे भी जाना है और आगे भी आना है। साउथ अफ्रीका में 1915 से पहले क्या कर रहे थे और साउथ अफ्रीका के बाद इंडिया में आके क्या किया, तो दो फ्लो चार्ट हो गए। तो यहां पे भी आपको पता चलेगा कि यहां पे भी उन्होंने काफी सारा जो है अपने जो है मूवमेंट्स लड़े, वहां पे भी मूवमेंट्स हुए, यहां पे भी मूवमेंट्स हुए। अब दो चीजें हैं। अब सवाल ऐसा भी तो बन सकता है, what was the difference between the movement which Gandhi played in South Africa and in India. ये मेरे फ्लो चार्ट से मुझे पता चल गया। इसको हम कहते हैं एनालिटिकल, इंटरकनेक्टेड, इंटर रिलेटेड, ये ऐसे सवाल बनते हैं। उसके कैसे पता चला? जब मैंने फ्लो चार्ट बना दिया। उसके बाद हमें पता है कि 1917 जो पीरियड है और 1918, ये गांधी जी की जिंदगी के सबसे इंपॉर्टेंट पीरियड है। अब क्यों इंपॉर्टेंट है? तो यहां पे गांधी जी जो है वो बहुत फेमस हो गए। अब फेमस क्यों हुए थे तो वो भी आपको पता है। फेमस इसलिए हुए थे कि यहां पे गांधी जी ने पीजेंट्स को अपने साथ जोड़ लिया।
अब पीजेंट्स को क्यों जोड़ा, अब यह सवाल बनता है। जब पीजेंट यहाँ पे जुड़ना स्टार्ट हो गए तो उसके पीछे रीजन यह है कि वो एक ग्रेट लीडर बन के निकले। अब लीडर कौन होता है, तो इसके पीछे भी जाएँगे और आगे भी। तो आपको पता है कि गांधी जी ने यहाँ पे कुछ सत्याग्रह किए, जैसे आपने इंडिगो रिवोल्ट वगैरह देखा होगा, और गांधी जी ने आ, कुछ जो है स्ट्रगल किए कंटिन्यूअसली, वो तीन स्ट्रगल जीत भी जाते हैं, जिसमें चंपारण, अहमदाबाद, मिल स्ट्राइक में भी बैठ जाते हैं। तो लोगों को लगता है नहीं, यहाँ से सवाल पूछेगा आपसे ऐसा कैसे हुआ। फिर फ्लो चार्ट में मुझे आगे पता चलेगा कि आगे जब हम बढ़ते हैं तो इसी पीरियड में गांधी जी एक और नाम जो इनका इंक्लूड हो जाता है, दैट इज इन 1920 टू 1947। अब 1920 टू 1947 में भी हम डिवाइड कर सकते हैं कि सबसे पहला पीरियड गांधी की जिंदगी में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट रहा। अब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हर बार सवाल पूछता है, इस बार भी आया था। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में कौन-कौन लोगों ने पार्टिसिपेट, पहले तो इसकी डेट, इवेंट सबको याद रखने पड़ेंगे, कहां पे पास किया गया, इसके पर्पस क्या थे, इसकी एम क्या थी, इसके गोल क्या थे, इसमें किन-किन लोगों ने जो है पार्टिसिपेट किया, ये पूछा जाता है। तो यहां पे आप इंटरलिंक कर सकते हैं। साथ में ही 1920 में रशिया में भी कुछ हो रहा था, आप लेनिन को याद कर लीजिएगा, तो यहां से ये लिंक करने के लिए बात बोल रहा है। So every event has its own uniqueness interrelated. अब ये बहुत लंबा हो जाएगा, बट आई होप कि मेरा कहने का मतलब था कि कैसे हम history के नोट्स बनाते हैं, और जब मैं ये बना रहा हूं तो मुझे रशिया का नोट भी यहीं पे मिलना चाहिए और ये भी अपना नोट्स यहीं पे मिलना चाहिए। यदि अगर आपको किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो और आप चाहते हैं कि आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं और कोई भी history से रिलेटेड आपकी दिक्कत हो, आप प्लीज़ मुझसे जुड़ सकते हैं और दिए गए नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं, जहां पे आप मेरे डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे NCERT, history optional, history GS पढ़ सकते हैं आप मेरे साथ। और यदि अगर आप मेरे साथ इन अपने टेलीग्राम पे जुड़ना चाहते हैं तो please do text me on there seven zero zero six two zero eight seven one nine, ये मेरा टेलीग्राम नंबर है जहां पे आप मेरे साथ ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। और मेरे कोर्सेज में अभी जो कोर्सेज आ रहे हैं एनसीईआरटी के कोर्सेज हैं, जहां पे मैं बेसिक्स पढ़ा रहा हूं और मैं बहुत कोशिश करता हूं कि बच्चों को एनालिटिकल वे में पढ़ा पाऊं। So thank you so much. इसी तरीके की एक और वीडियो से आपके साथ मिलूंगा, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। माता पिता को मेरी तरफ से बहुत बहुत आदर और प्रणाम दीजिएगा, उनको खुश रखिएगा और ज़िंदगी में जो भी करना है दिल से कीजिएगा। उम्मीद है कि आप लाइफ में बहुत आगे जाएंगे। बस अपने आप पे सिर्फ भरोसा रखिए, पेशेंस लेवल हाई रखिए, ज़रूर आपकी जीत होगी। जी हाँ, ज़रूर। Bye bye.